बच्चों नमस्कार, आज हम बात करेंगे यूपी बोर्ड मैथ क्लास सेवन अभ्यास सात एफ। अभ्यास सात एफ इसमें जो है चक्रवृद्धि ब्याज से संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। प्रश्नावली सात ई में हम लोगों ने साधारण ब्याज से संबंधित प्रश्नों को कर लिया है, तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्ना प्रश्नावली सात एफ, सब सात एफ का जो पहला सवाल दिया गया है ये बहुविकल्पीय प्रश्न है। इसमें जो है ए नंबर सवाल दिया गया है कि 150 का चार प्रतिशत से दिया गया है कि 150 का चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष का साधारण ब्याज होगा। तो इसमें साधारण ब्याज ज्ञात करना है। देखते हैं कैसे। साधारण ब्याज बराबर क्या होता है। साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा में सौ, यही होता है। तो मान रख देंगे कितना दिया गया है, डेढ़ सौ रुपये दिया गया है चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, एक सौ पचास रुपये दर कितनी चार परसेंट और समय दिया गया है एक साल। सौ से भाग कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका, ये जीरो यहाँ से काट देंगे और पंद्रह से चार का गुणा कर देंगे तो पंद्रह चक्कू साठ और साठ कम साठ है ना, और बटे में दस, यहाँ से एक जीरो यहाँ से एक जीरो, तो बराबर में कितना बचा छः। तो आपका छः वर्ष जो है वो राइट आंसर होगा। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर तीसरा वाला है जो, ये आपका सही हो जाएगा। और सवाल नंबर जैसे को बी वाला दिया गया है कि दो सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो इसमें दो सौ रुपये दिया गया है और पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज है और दो वर्ष के लिए। तो इसको देखो निकालेंगे, एक का बी वाला जो प्रश्न है उसका सलूशन है ना, साधारण ब्याज बराबर क्या होगा। इसमें मूलधन दिया गया है दो सौ रुपये, दर दी गई है पाँच प्रतिशत और समय दिया गया है दो वर्ष, बटे में सौ कर देंगे और उसके बाद हल कर लेंगे तो ये हो जाएगा, देखो दो जीरो नीचे कटे, दो जीरो दो जीरो ऊपर, तो पाँच दूनी दस, दस दूना बीस, तो बीस रुपये जो है ये आपका साधारण ब्याज आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा जो बी नंबर क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन। सवाल नंबर दो है कि आठ सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कितना होगा। तो सबसे पहले इसमें देखो मूलधन दिया गया है और मूलधन को हम पी से लिखते हैं, ये ध्यान देना, ठीक। तो ये मूलधन आपको दिया गया है आठ सौ रुपये, कितना दिया गया है आठ सौ रुपये, और दर आपकी दी गई है पाँच प्रतिशत, ये आपको लिख देना है। और समय आपका दिया गया है दो वर्ष। अच्छा, इसका चक्रवृद्धि ब्याज का जो चक्रवृद्धि मिश्रधन, इसका फार्मूला होता है वो लिखेंगे, पहले लिख लीजिए चक्रवृद्धि मिश्रधन।
बराबर होता है मूलधन मूलधन ब्रैकेट में वन प्लस वन प्लस दर बटे में सौ और ऊपर समय की घात होती है, समय को घात बना देते हैं। तो इस प्रकार से ये आपका फार्मूला होता है, सूत्र होता है। तो इसी प्रकार से देखो, अब हम अंग्रेजी के कुछ अक्षर लिखे जाते हैं तो चक्रवृद्धि ब्याज को ए से लिखते हैं और मूलधन को पी से लिखते हैं और एक को तो लिखा ही जाएगा वही, और दर दर आपको आर से लिखना है और सौ बटे में और समय को यन लिखते हैं। तो इस प्रकार से जो आपका फार्मूला बनता है, सूत्र बनता है ए बराबर पी ब्रैकेट में वन प्लस आर बटे सौ और की घात कितनी है एन। इस प्रकार से आपका सूत्र बनेगा। तो इस सूत्र में आपको लिख देना है, ये सब भर देना है और सॉल्व कर लेना है और मिश्रधन आपको ज्ञात कर लेना है। मिश्रधन ज्ञात करने के बाद चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करेंगे। देखो देखो कैसे करेंगे। तो ए बराबर आपका हो जाएगा, पी का मान दिया गया है आठ सौ और इधर वन प्लस आर दिया गया है आपका कितना, पाँच प्रतिशत बटे में सौ और एन का मान दिया गया है कितना, दो वर्ष। अब यहाँ से सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा आठ सौ और ये हो जाएगा, देखो काट देंगे इसको तो पाँच कम पाँच और बीस पंचे सौ, बीस पंचे सौ। यहाँ से देखो बीस का गुणा एक से करेंगे तो ये हो जाएगा आपका बीस और प्लस यहाँ एक बचा है एक, तो यहाँ एक और बटे में कितना बीस और घात कितनी है दो। इस प्रकार से जब इसको आगे और सॉल्व करेंगे तो ये आपका बनेगा आठ सौ गुणे में यहाँ बीस और एक जोड़ देंगे इक्कीस हो जाएगा, तो इक्कीस को गुणा में लिख देंगे इक्कीस गुणे इक्कीस, है ना, और बीस को जो है दो बार गुणे में लिख देंगे तो बीस गुणे बीस, इस प्रकार से लिख देंगे इसको। देखो यहाँ पर इक्कीस हो जाएगा और घात दो लगा है तो दो बार गुणा में, और यहाँ बीस तो लिखा ही है तो इसको दो बार गुणा में लिख देंगे। इसको जब काट देंगे तो दो जीरो ये काट दीजिए और दो जीरो ये काट दीजिए। तो अब जो बचा, पहले देखो यहाँ पर दो से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा दो एक कम दो और दो चक्कू आठ, दो एक कम दो और दो दूना में चार। तो इस प्रकार से आपका जो नीचे तो कुछ बचा नहीं, केवल यही बचा है इक्कीस का गुणा इक्कीस से और दो का गुणा इसी वाला। तो ये हो जाएगा आपका दो गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस, गुणा कर देंगे तो हो जाएगा इक्कीस इक्कीस हम चार सौ इकतालीस होता है और दो से गुणा कर देंगे तो दो से गुणा करने तो हो जाएगा दो एक कम दो, दो चाकू आठ, दो चाकू आठ, तो आठ सौ कितना आया बयासी रुपये, आठ सौ बयासी रुपये ये है मिश्रधन। अब हमको ज्ञात करना है चक्रवृद्धि ब्याज, तो यहाँ पर सूत्र लगा देंगे चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है मिश्रधन माइनस मूलधन।
ये जो सूत्र है आपको नोट कर देना है अपनी फेर कॉपी पर, है ना, ब्लैक पेन से। तो चक्रवृद्धि ब्याज बराबर हो जाएगा आठ सौ बयासी रुपये माइनस आठ सौ रुपये। तो इस प्रकार से हो जाएगा, घटाएँगे तो आठ सौ बयासी से आठ सौ घट जाएगा तो केवल बयासी रुपये बचेगा। तो बयासी रुपये क्या है आपका चक्रवृद्धि ब्याज आया। सवाल नंबर तीन दिया है कि बारह सौ पचास रुपये का चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो सेम सूत्र लगाएँगे और उसी सूत्र से आपको क्या कर देना है, चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कर देना है। सबसे पहले मिश्रधन ज्ञात करेंगे तो इसमें मूलधन दिया गया है पी बराबर बारह सौ पचास रुपये और दर दी गई है आर बराबर चार प्रतिशत और समय दिया गया है एन बराबर दो वर्ष। फार्मूला लिख देंगे, मिश्रधन बराबर होता है ए बराबर पी ब्रैकेट में वन प्लस आर बटा में सौ घात एन। तो ए बराबर आपका हो जाएगा बारह सौ पचास रुपये लिखा है और एक प्लस ये आर बराबर कितनी दिए चार और बटा में सौ, घात कितनी हो जाएगी दो। इसको जब सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा एक सौ पचास, ए बारह सौ पचास लिखा है, सॉरी गलत हो गया है, बारह सौ पचास, बारह सौ पचास। और यहाँ से देखो इसको काट सकते हो आप, चार एक कम चार और पच्चीस चक्कू सौ, है ना, ये एक बार में जाएगा कटेगा। तो अब यहाँ से आपको क्या करना है, पच्चीस का गुणा कर देना है एक में और ये वाला एक जोड़ देना है, तो पच्चीस एक कम पच्चीस और एक छब्बीस, तो हो जाएगा ये छब्बीस बटा में पच्चीस और घात दो। इसको आप दो बार लिख सकते हो गुणा के रूप में, तो बारह सौ पचास गुणे कर देंगे छब्बीस बटा में पच्चीस और गुणे छब्बीस बटा में पच्चीस, दो बार गुणा के रूप में। अच्छा इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस से काट दीजिए इसको, तो पच्चीस एक कम पच्चीस और पच्चीस को एक सौ पच्चीस से काटेंगे तो हो जाएगा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और ये जीरो, फिर पच्चीस से काट देंगे पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस दूना पचास, है ना, दो यहाँ पर हो जाएगा। तो छब्बीस का गुणा छब्बीस से करेंगे तो ये हो जाएगा छः छाक छत्तीस, दो दूना चार और छः दूनी बारह दूना चौबीस, इसमें जोड़ देंगे तो हो जाएगा छः चार तीन सात और चार दो छः, छः सौ छिहत्तर, छः सौ छिहत्तर का गुणा दो से तो ये हो जाएगा दो गुणे छः सौ छिहत्तर और जोड़ेंगे तो दो छाक बारह के दो, दो सते चौदह और एक पंद्रह और दो छाक बारह और तेरह, तेरह सौ बावन रुपये, है ना, तेरह सौ बावन रुपये आपका आया। ये मिश्रधन निकला है, आपको ज्ञात करना है चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है, मिश्रधन है आपका ए और मूलधन है पी, घटा देंगे तो हो जाएगा तेरह सौ बावन रुपये माइनस बारह सौ पचास रुपये। घटाएँगे तो आपका आ जाएगा तेरह सौ बावन से बारह सौ पचास घटेगा तो बचेगा दो से जीरो घटेगा दो, पाँच से पाँच घटेगा जीरो, तीन से दो घटेगा तो एक, तो एक सौ दो रुपये आपका आंसर आ जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज। सवाल नंबर चार कह रहा है कि चौबीस सौ रुपये के ऋण को दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष बाद चुकता किया गया, देय चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। यानी चौबीस सौ रुपये का ऋण था, लोन था, है ना, दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज था उस पर, दो वर्ष के बाद चुकाया गया, तो कुल मिला के चक्रवृद्धि ब्याज कितना देना पड़ा ये आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको लिख लेना है जो जो चीज़ दी गई है। तो मूलधन पी बराबर दिया गया है चौबीस सौ रुपये, दर दी गई है दस प्रतिशत, दर का मतलब क्या है आर, और समय दिया गया है एन बराबर दो वर्ष। सूत्र में रख देना है। तो सबसे पहले मिश्रधन याद कर लेंगे तो मिश्रधन आपका हो जाएगा चौबीस सौ, ये मूलधन हो गया और ब्रैकेट में होगा वन प्लस आर यानी दस बटे में सौ, और एन का मान है दो, तो दो आपको यहाँ लिख देना है घात के रूप में, और यहाँ पर जीरो काट दीजिए जीरो जीरो से। अब आपका हो जाएगा देखो चौबीस सौ दस का गुणा एक से करेंगे और एक जोड़ देंगे, तो दस एक कम दस और एक ग्यारह, तो ग्यारह बटे दस गुणे में ग्यारह बटे दस, दो बार लिखे हैं गुणा करके क्योंकि घात दो लगी है। यहाँ से आप ये जीरो और ये जीरो काट दीजिए और ये वाला ये वाला काट दीजिए। अब चौबीस ग्यारह ग्यारह का गुणा कर दीजिए, तो चौबीस का गुणा करेंगे ग्यारह गुणे ग्यारह से, तो ग्यारह का गुणा ग्यारह से जब करते हैं तो हो जाता है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस हो जाता है गुणा करने पर। और जब चौबीस से गुणा करोगे तो ये हो जाएगा चौबीस एकम चौबीस के चार हासिल दो, चौबीस दूना अड़तालीस, दो पचास का जीरो हासिल पाँच, चौबीस एकम चौबीस और पाँच उनतीस, तो उनतीस सौ चार रुपये क्या निकला है आपका मिश्र धन। बताना है चक्रवृद्धि ब्याज कितना देय हुआ है ना, तो निकाल देंगे चक्रवृद्धि ब्याज बराबर।
ये हो जाएगा ए माइनस पी। ए का मतलब है मिश्रधन और पी का मतलब है मूलधन। मिश्रधन है उनतीस सौ चार रुपये माइनस कर देना है इससे चौबीस सौ रुपये। तो उनतीस सौ से चौबीस सौ घटाएँगे तो बचेगा पाँच सौ चार रुपये। तो ये कुल मिला के चक्रवृद्धि ब्याज कितना निकला, पाँच सौ चार रुपये देय होगा। तो ये आपका सवाल नंबर चार कंप्लीट होता है। सवाल नंबर पाँच दिया गया है कि चार हज़ार रुपये के दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष के चक्रवृद्धि एवं साधारण ब्याज में अंतर ज्ञात कीजिए। तो इसमें सबसे पहले आपको चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कर लेना है, उसके बाद साधारण ब्याज ज्ञात कर लेना है और फिर माइनस कर देना है, यानी अंतर ज्ञात कर देना है बस। तो सबसे पहले क्या ज्ञात करेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज। तो दिया क्या गया है, दिया गया है मूलधन, यानी मूलधन हम लिखते हैं पी से, तो पी बराबर चार हज़ार, आर बराबर दिया गया है दर दस प्रतिशत और समय दिया गया है यानी एन, एन बराबर दिया गया है तीन वर्ष, तीन वर्ष दिया गया है। अब हम चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले क्या ज्ञात करना होगा, ए ज्ञात करना होगा। ए मतलब क्या है, मिश्रधन आपको ज्ञात करना होगा। तो ए बराबर पी ब्रैकेट में वन प्लस आर बटे में सौ और घात एन, है ना, ये आपका सूत्र है। और इससे मिश्रधन निकालेंगे तो पी दिया गया है चार हज़ार, आर का मान दिया गया है दस प्रतिशत और बटे में सौ और एन का मान दिया गया है तीन, तो तीन लिख देंगे। यहाँ से देखो एक जीरो ये और एक जीरो ये काट दीजिए। अब क्या करेंगे, चार हज़ार दस का गुणा एक से दस एक कम दस और एक ये वाला जुड़ जाएगा तो दस एक कम दस है ग्यारह, तो ग्यारह बटे में दस और की घात लगा है तीन, तो इसको हम तीन बार गुणा में लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा चार हज़ार गुणे ग्यारह बटे में दस, इसको तीन बार आप गुणे में लिख सकते हो। इसके बाद देखो ये वाला जीरो एक यहाँ से कटा, एक यहाँ से कटा, एक यहाँ से, और ये तीन जीरो ये वाले काट दो। ये नीचे भाग में है और ये गुणा में देंगे, तीनों जीरो काट देंगे। बाकी अब गुणा कर देंगे तो ये हमारा क्या है, मिश्रधन आ जाएगा। तो गुणा करने के लिए आपको सबसे पहले क्या ज्ञात करना है, गुणा करना है। तो ग्यारह से ग्यारह को गुणा कर दो तो इसमें हो जाएगा, पहले आप लिख लीजिए चार गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह और गुणे ग्यारह, इस प्रकार से गुणा आपको करना है।
धीरे धीरे गुणा करेंगे, पहले इसको दो संख्याओं में गुणा कर दीजिए, इधर दो संख्याओं में इधर गुणा कर दीजिए। तो ग्यारह चौक चौवालीस और गुणे ग्यारह ग्रहम एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस। अब चौवालीस को एक सौ इक्कीस से गुणा कर देंगे तो गुणा करने पर देखो कितना आएगा, एक सौ इक्कीस का गुणा करना है चवालीस में, तो चार से एक का गुणा चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार एक कम चार। फिर से गुणा करेंगे चार एक कम चार, चार दूनी आठ और चार एक कम चार, जोड़ देंगे तो चार और आठ चार बारह के दो, आठ चार बारह ग्यारह और एक कितना हुआ पाँच, तो तिरपन सौ चौबीस रुपये है ना, तिरपन सौ चौबीस, पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस। ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज आया है। अब हम ज्ञात करेंगे साधारण ब्याज। साधारण ब्याज का सूत्र क्या होता है? तो साधारण ब्याज सूत्र बराबर होता है साधारण, अच्छा ये मिश्रधन आया है तो इसको यहाँ से ब्याज आप ज्ञात कर लीजिए, उसके बाद ज्ञात करेंगे। तो चक्रवृद्धि ब्याज बराबर जितना लिख दिए, चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज बराबर ए माइनस पी है ना, ए माइनस पी, ए बराबर कितना है पाँच हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये माइनस कर देना है आपको चार हज़ार। तो चार हज़ार जब माइनस करेंगे तो बचेगा कितना, ये चार बचेगा, दो बचेगा, तीन बचेगा और पाँच से चार घटाएंगे तो एक बचेगा, एक हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये बचेगा। अब हमको ज्ञात कर लेना है साधारण ब्याज। तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, साधारण ब्याज का सूत्र क्या होता है, साधारण ब्याज का सूत्र होता है मूलधन गुणे दर और गुणे समय बटे में सौ। तो इस सूत्र से आपको साधारण ब्याज ज्ञात कर लेना। साधारण ब्याज हो जाएगा चार हज़ार मूलधन दिया गया है, दर दिया गया है दस प्रतिशत और समय दिया गया है तीन वर्ष बटे सौ। यहाँ से दो जीरो काट देंगे। अब देखो चार से गुणा करेंगे तीन में तो चार तिया में बारह और बारह एक कम बारह, तो ये हो जाएगा बारह और जीरो कितने, एक और दो, दो जीरो, तो बारह सौ रुपये क्या हुआ आपका साधारण ब्याज हुआ। चार तिया में बारह और बारह एक कम बारह, बारह सौ रुपये क्या हुआ साधारण ब्याज हुआ और चक्रवृद्धि ब्याज तेरह सौ चौबीस हुआ है ना। तो इस प्रकार से ज्ञात हमको क्या करना था कि साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर। तो लिख देना यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज, साधारण ब्याज ये आपका हो जाएगा तेरह सौ चौबीस माइनस बारह सौ, तो घटाएंगे तो बचेगा एक सौ चौबीस रुपये, है ना। ये चार और दो से जीरो घटाएंगे तो दो, और तीन से दो घटाएंगे तो एक, और एक से घटाएंगे तो जीरो, तो एक सौ चौबीस रुपये आपका क्या है, अंतर आया है। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर पाँच के बाद सवाल नंबर छः दिया गया है कि पाँच हज़ार रुपये का आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर ज्ञात कीजिए। सवाल नंबर पाँच की तरह ही सवाल है। इसमें दिया गया है कि आपका पी यानी मूलधन दिया गया है पाँच हज़ार रुपये और आर दिया गया है आठ प्रतिशत और एन दिया गया है तीन वर्ष, है ना। अच्छा, अब इसमें जो है मिश्रधन आपको पहले ज्ञात कर लेना है, तभी आपका चक्रवृद्धि ब्याज आएगा। तो मिश्रधन ए बराबर हो जाएगा पी वन प्लस आर बटा में सौ और घात एन मतलब समय। यहाँ जो है ए बराबर करेंगे तो हो जाएगा पी कितना है पाँच हज़ार और वन प्लस आर का मान दिया गया है आठ और बटे में सौ और एन का मान दिया गया है आपका तीन वर्ष। इतना डालने के बाद आपको जो है देखो आठ से काटेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी, चार से काटेंगे तो चार दूनी आठ दो, और यहाँ काटेंगे चार से तो पच्चीस चक्कू सौ। तो इस प्रकार से आपका ये दो बटा में पच्चीस आएगा। इसको हम लिखेंगे पाँच हज़ार और गुणा में देखो पच्चीस से कम पच्चीस कर देंगे और दो ये जोड़ देंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस और दो सत्ताईस, और सत्ताईस बटा पच्चीस आपको तीन बार लिखना है क्योंकि घात कितनी लिखी है, तीन लिखी है, तो सत्ताईस बटा में पच्चीस तीन बार इसको गुणा के रूप में लिख देंगे। अब काटेंगे तो ये देखो पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस दूना पचास और ये दो जीरो बचे तो दो सौ हो गया। फिर एक बार पच्चीस से काट देंगे, पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस अठे दो सौ, आठ बार में ये कट गया। तो बचा आपका क्या, सत्ताईस गुणे सत्ताईस गुणे सत्ताईस और ये आठ गुणा में कर देंगे और पच्चीस से भाग कर देंगे। तो जब हल करेंगे तो ये हो जाएगा आठ गुणे में सत्ताईस गुणे सत्ताईस और गुणे सत्ताईस बटे पच्चीस। आप जो है इसी सीक्वेंस से जो है गुणा करते जाएंगे, पहले आठ से सत्ताईस करेंगे, फिर जो आएगा तो सत्ताईस से कर देंगे, फिर सत्ताईस से कर देंगे और बाद में पच्चीस से भाग कर देंगे। तो जब ये गुणा करेंगे तब आपका आएगा सत्ताईस से सत्ताईस का गुणा करेंगे तब आएगा सात सौ उनतीस, यानी सत्ताईस सत्ताईस है मतलब वर्ग करेंगे तो ये सात सौ उनतीस आ जाएगा। और फिर सत्ताईस से गुणा करेंगे तो आपका आएगा, कुल मिला के आप गुणा करके देख लेना तो ये पूरा आएगा गुणा करके तो ये इतना गुणा करने के बाद आपको मिल जाएगा एक लाख सत्तावन हज़ार चार सौ चौंसठ। और जब भाग करेंगे पच्चीस से तो आपको भाग करने पर मिल जाएगा छः हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये छप्पन पैसे, इतना आपको मिल जाएगा। तो ये आपका क्या है, ये आपका मिश्र धन निकलेगा। यहाँ से आपको निकाल लेना है चक्रवृद्धि ब्याज। क्या निकाल लेना है, चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज यहाँ से निकलेगा आपका छः हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये छप्पन पैसे से आपको घटाना है पाँच हज़ार रुपये। ये मूलधन दिया गया, घटाओगे तो बचेगा, यहाँ पाँच हज़ार से घटाओगे छः हज़ार में से तो बचेगा एक हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये छप्पन पैसे। ये आपका बच जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज। अब यहाँ पर क्या करेंगे, साधारण ब्याज आपको निकाल लेना है। तो साधारण ब्याज किस प्रकार से निकालेंगे, तो साधारण ब्याज का फार्मूला लगाएंगे तो हो जाएगा साधारण ब्याज बराबर, साधारण ब्याज में होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय। तो मूलधन आपका दिया गया है पाँच हज़ार, दर कितनी है आठ प्रतिशत और समय दिया गया है तीन वर्ष, बटे में सौ कर देंगे तो ये आपके दो जीरो नीचे से दो जीरो ऊपर से काट देंगे। अब गुणा करेंगे पचास गुणे आठ और गुणे तीन, तो ये हो जाएगा आठ पंचे चालीस, ये हो जाएगा कितना आठ पंचे चालीस चार सौ और गुणे में तीन, तो ये हो जाएगा चार तिया में बारह सौ, तो बारह सौ रुपये आपका हो जाएगा साधारण ब्याज। तो निकालना है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर, तो लिख देंगे चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज, अंतर ज्ञात करना है ना। तो जब अंतर ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा बारह हज़ार बारह सौ अट्ठानबे पॉइंट छप्पन माइनस बारह सौ, तो जब घटाएंगे तो बारह सौ घट जाएगा तो अट्ठानबे पॉइंट छप्पन बचेगा, यही आपका अट्ठानबे पॉइंट छप्पन। तो इतना आंसर आपका, इतने रुपए जो है आपका क्या आ जाएगा, अंतर आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल सात दिया गया है कि अब्दुल ने बैंक की बचत खाता में पंद्रह सौ रुपये जमा किए, दो वर्ष बाद उसे कुल कितने रुपए ब्याज मिले यदि बैंक चक चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज देता है। तो जब वो ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज देगा तो आपको निकालना भी चक्रवृद्धि ब्याज ही पड़ेगा। तो दिया गया है मूलधन पी बराबर दिया गया है पंद्रह सौ रुपये और एन समय दिया गया है आपका दो वर्ष और लास्ट में दर भी दे रखा है यानी आर बराबर दिया है चार प्रतिशत, है ना। तो अब उसी प्रकार से आपको मिश्रधन निकाल लेना है। तो मिश्रधन आपका हो जाएगा ए बराबर पी यानी पंद्रह सौ और वन प्लस दर दी गई है चार और बटे में सौ और यन दिया गया है दो। इस प्रकार से जब हल करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह सौ और यहाँ आपको काट देना है पच्चीस चार एक कम चार और पच्चीस चक्कू सौ, है ना। तो जब इस प्रकार से ये हो जाएगा आपका वन प्लस एक बटा में पच्चीस और की घात कितनी दो। अच्छा अब इसमें जो है आप लिख देना पंद्रह सौ और गुणे पच्चीस एक कम पच्चीस और एक ये जोड़ देंगे छब्बीस, तो पच्चीस एक कम पच्चीस और एक छब्बीस बटे पच्चीस और दो बार गुणा में इसको लिख देना छब्बीस बटा में पच्चीस गुणे छब्बीस बटा में पच्चीस। अब देखो पच्चीस से इसको काट देंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस एक कम पच्चीस और पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ और ये जीरो बचा साठ। तो जब गुणा करेंगे तो इतना आ जाएगा डेढ़, ये साठ गुणे छब्बीस गुणे छब्बीस बटे पच्चीस, है ना। तो यहाँ क्या करेंगे, गुणा कर देंगे साठ गुणे छब्बीस और गुणे छब्बीस बटा में पच्चीस। अच्छा इसका जब गुणा करेंगे तो देखो कैसे गुणा करेंगे, छब्बीस का छब्बीस से गुणा कर दीजिए पहले, तो ये हो जाएगा छब्बीस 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 गुणा छब्बीस में छब्बीस का वर्ग। तो ये वर्ग करने की आसान ट्रिक होती है, जैसे छब्बीस लिखा है और इसका वर्ग करना है आपको, है ना, छब्बीस गुणे छब्बीस, तो आप कर देना छः छाक छत्तीस और दो दूनी चार, छः छाक छत्तीस दो दूनी चार और छः दूनी बारह और दूना चौबीस, इसमें एक अंक छोड़ के जोड़ देना। तो इस प्रकार से आपका आ जाएगा गुणा छः और चार तीन सात और चार दो छः, चार दो छः, छः सौ छिहत्तर आपका आ जाएगा छब्बीस का वर्ग, छः सौ छिहत्तर। और इसके बाद साठ से गुणा करना है तो छः से यहीं पर गुणा कर दीजिए, छः से गुणा कर देंगे तो छः सात छत्तीस के छः और छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस और छः छाक छत्तीस और चार चालीस, तो चालीस छप्पन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चालीस छप्पन। और हमने यहाँ पर केवल छः से गुणा किया था, बाकी ये जीरो छूट गया तो जीरो आपको लगा देना है और भाग कर देंगे पच्चीस से, ठीक। तो इस प्रकार से जब पच्चीस से भाग करेंगे तो ये आपका आ जाएगा, पच्चीस से भाग कर दीजिएगा चार हज़ार चालीस हज़ार पाँच सौ साठ को, तो भाग करेंगे तो ये आ जाएगा, देखो पच्चीस का पहाड़ा एक बार लगेगा तो पच्चीस से कम पच्चीस और यहाँ बचेगा पंद्रह, पंद्रह और पच्चीस चालीस और ये आपका पचपन, तो पच्चीस का पहाड़ा एक सौ पचपन में आ जाएगा पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, तो ये हो जाएगा एक सौ पचास और घटाएंगे तो पाँच बचेगा। ये पाँच हमने यहाँ ले लिया था और ये आपका छः यहाँ पर लिखे देंगे, तो पच्चीस दूना पचास है ना, पच्चीस दूना पचास और ये बचा जीरो, ये, ये छः बचा और यहाँ से आपको जीरो ले लेना है। तो जब जीरो उठाएंगे तो साठ हो जाएगा। अब देखो पच्चीस का पहाड़ा साठ में है ना, तो पच्चीस दूनी पचास, तो दूनी पचास जब करेंगे तो हो जाएगा आपका पचास और बचेगा दस, और फिर दशमलव लगा के जीरो बढ़ाएंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस चक्कू सौ, तो ये हो जाएगा चार, चार बार में पूरा पूरा कट जाएगा, तो सोलह एक हज़ार छः सौ बाईस रुपये चालीस पैसे आ जाएगा। इसको जब काटेंगे तो आएगा सोलह सौ बाईस रुपये चालीस पैसे, चार पैसे या चालीस पैसे, चार पैसे नहीं कहेंगे चालीस पैसे इसको कहेंगे, ठीक है। तो ये आपका मिश्रधन आया है ना, तो आपको ज्ञात कर देना है चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर सोलह सौ बाईस दशमलव चार माइनस करना है पंद्रह सौ, और जब घटाएंगे तो हो जाएगा आपका पंद्रह सौ घट जाएंगे तो सोलह सौ है, तो बाकी पंद्रह सौ घटाएंगे तो कितना बचेगा एक, एक सौ बाईस रुपये चालीस पैसे है ना। तो ये आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट सवाल नंबर आठ दिया गया है कि आठ हज़ार रुपये का तीन वर्ष का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो जो जो दिया गया है उसको पहले लिख लेंगे। तो P बराबर दिया गया है आपका आठ हज़ार रुपये, एन बराबर दिया गया है तीन वर्ष और आर दिया गया है आपका पाँच प्रतिशत, और फार्मूले में डाल देंगे इसको तो आंसर आपका मिश्रधन निकल आएगा। तो मिश्रधन ए बराबर हो जाएगा, पी आपका दिया गया है आठ हज़ार है यहाँ पर आठ हज़ार और वन प्लस पाँच प्रतिशत दर दी गई तो आर बटे पाँच बटे में सौ और एन का मान तीन दिया गया है। हल करेंगे तो ये हो जाएगा आठ हज़ार, काट देंगे इसको पाँच एक कम पाँच और बीस पंचे सौ है ना, और यहाँ जब गुणा करेंगे तो बीस एक कम बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटा में बीस, और इसको लिखना है आपको तीन बार है ना, इक्कीस बटा में बीस तीन बार लिखिएगा।
क्योंकि घात तीन लिखा है तो घात तीन को हम तीन बार गुणा में लिख देते हैं उसी संख्या को। अब देखो यहाँ से जब काटेंगे तो ये हो जाएगा आपका जीरो, ये वाला ये वाला ये वाला कट जाएगा। तो यहाँ से आपको ये तीन जीरो उड़ा देना है, काट देना है। अच्छा ये देखो दो दूनी चार दूनी आठ हुआ और ये यहाँ पर कितना लिखा है, आठ लिखा है। तो कुल मिलाकर गुणा करने के बाद ये आपका कट जाएगा, है ना। तो इसको पहले गुणा के रूप में लिख देना, उसके बाद जो है काटेंगे ताकि ज़्यादा ये लिख दीजिए आठ और गुणा में इक्कीस का गुणा इक्कीस कर दीजिए, दो बार गुणा कर दीजिए आप यहीं पर, उसके बाद गुणा हो जाएगा। तो ये इक्कीस का इक्कीस का गुणा करेंगे तो इक्कीस एक संयम होता है चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस और गुणे इक्कीस कर देंगे यहाँ पर, बटे में हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ, आठ। अब यहाँ से आप आठ को काट सकते हो, ये आठ कम आठ, थोड़ा सा यहाँ पर गंदा भी नहीं होगा, है ना। तो इस प्रकार से आपको काटना है, ध्यान सब कुछ रखना है कि सफाई का भी ध्यान रखना है। तो अब देखो बचा क्या, चार सौ इकतालीस और इक्कीस का गुणा करना बचा, तो चार सौ इकतालीस और इक्कीस का गुणा करके आपको यहाँ पर लिख देना है। तो चार सौ इकतालीस और इक्कीस, इसका जब गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस एक कम इक्कीस का एक, और इक्कीस चक्कू चौरासी और दो, चौरासी और दो कितने हुए छियासी, छियासी के छः, और इक्कीस चक्कू चौरासी, चौरासी और आठ, चौरासी और आठ बानवे, है ना, कितना हुआ बानवे। तो कुल मिला के कितना आया बानवे, नौ हज़ार दो सौ इकसठ रुपये आपका क्या आया है, यह आया है मिश्रधन। आपको ज्ञात करना है चक्रवृद्धि ब्याज, तो लिख देंगे चक्रवृद्धि ब्याज बराबर नौ हज़ार दो सौ इकसठ माइनस आठ हज़ार, घटाएंगे तो बचेगा आठ हज़ार को घटा देना है, नौ हज़ार आया है तो बचेगा कितना एक हज़ार दो सौ इकसठ रुपये, है ना, एक हज़ार दो सौ इकसठ रुपये। देखो एक से आप घटाएंगे क्या जीरो, तो बचेगा एक, और छः घटाएंगे जीरो, छः जीरो से मतलब छः से जीरो घटाएंगे तो छः, और दो से जीरो घटाएंगे तो दो, और नौ से आठ घटाएंगे तो एक, तो आपका बारह सौ इकसठ रुपये इसमें जो है चक्रवृद्धि ब्याज आएगा। सवाल नंबर नौ दिया गया कि सोलह सौ रुपये का बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए। तो इसमें मिश्रधन ही ज्ञात करना है, ब्याज नहीं ज्ञात करना है ना। तो चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात करने के लिए सबसे पहले जो दिया गया है उसको लिख लेंगे। तो इसमें P बराबर दिया गया है, मूलधन आपको दिया गया है सोलह सौ रुपये, और R बराबर दिया गया है बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, और दिया गया है आपका वर्ष एन बराबर कितना दिया गया है दो वर्ष।
और अब हम ए बराबर, ए यहाँ पर क्या होता है, चक्रवृद्धि मिश्रधन ही होता है, मिश्रधन होता है। तो आपको यहाँ पर लिख देना है पी का मान कितना है सोलह सौ, तो सोलह सौ और वन प्लस आर कितना है बारह पॉइंट पाँच और बटे में सौ और एन का मान दिया गया है दो। तो यहाँ से आप एक काम करिएगा, फिर इसको जो है क्या करेंगे, हल करेंगे तो सोलह सौ और सौ का एक से गुणा करेंगे और बारह पॉइंट पाँच जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका एक सौ बारह, एक सौ बारह पॉइंट पाँच और बटे में सौ और घात कितनी है दो। इसको दो बार गुणा के रूप में लिखेंगे तो हो जाएगा आपका सोलह सौ गुणे एक सौ बारह पॉइंट, एक सौ बारह पॉइंट पाँच और बटे में सौ और गुणे एक सौ बारह पॉइंट पाँच और गुणे में सौ, है ना। ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, दो जीरो काट देना है सोलह, ये वाले दो जीरो आप काट दीजिए यहाँ से, है ना। ये सौ के दो जीरो नीचे हैं और सौ दो के, सोलह सौ के दो जीरो ऊपर हैं तो काट देंगे। यहाँ देखो चार चक्कू सोलह और यहाँ पर पच्चीस चक्कू सौ, इसको काट देंगे। और यहाँ पर काटेंगे पच्चीस एकम पच्चीस और इसको काटेंगे पच्चीस से तो ये हो जाएगा पच्चीस चक्कू सौ और बारह बचे। फिर आप क्या करेंगे, बारह का पहाड़ा तो जाएगा नहीं, है ना, दशमलव आपका हो जाएगा, दशमलव लगा देंगे और पाँच हो जाएगा तो एक सौ पच्चीस, तो आपका आ जाएगा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, है ना। तो चार पॉइंट पाँच यहाँ पर आ जाएगा। अब चार पॉइंट पाँच का और चार का और एक सौ बारह पॉइंट पाँच का गुणा कर दीजिए, चार गुणे एक सौ बारह पॉइंट पाँच और गुणा में चार पॉइंट पाँच, है ना। ये आप गुणा कर दीजिएगा और बस आपका आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले देखो क्या करेंगे, चार का गुणा कर देंगे इसमें, है ना। तो चार का गुणा करेंगे तो चार पंचे बीस का जीरो हो जाएगा और चार दूनी आठ हो जाएगा। अच्छा, चार पंचे बीस का जीरो, चार दूनी आठ दस का जीरो, है ना, दस यहाँ पे दस का जीरो और चार एकम चार और एक पाँच और चार एकम चार। तो इस प्रकार से यह कितना आएगा पैंतालीस सौ और दशमलव एक अंक पर लगा देंगे यहाँ पर। अब गुणा कर देंगे चार पॉइंट पाँच से, तो चार पॉइंट पाँच से जब इसको गुणा करेंगे तो हो जाएगा चार सौ। अब देखो यहाँ एक दशमलव छोड़ देंगे, यहाँ दशमलव के बाद जीरो का कोई महत्व नहीं होता, चार सौ पचास लिख देंगे और उसके बाद चार पॉइंट पाँच में गुणा कर देंगे। तो यहाँ पर देखो जब गुणा करेंगे तो जीरो को छोड़ देंगे, यहाँ पर जीरो को छोड़ देंगे, केवल पैंतालीस में गुणा करेंगे, बाद में जीरो लगा लेंगे। तो पचम पच्चीस के पाँच और पाँच चक्कू बीस और दो बाईस और चार पंचे बीस का जीरो और चार चक्कू सोलह और दो अट्ठारह अब यहाँ पर क्या करेंगे, पाँच ये वाले, दो ये और आठ दस का जीरो और एक ये, तो ये हो जाएगा दो, दो हज़ार पच्चीस, यानी दशमलव एक अंक पर लगेगा तो यहाँ पर आपको दशमलव लगा देना है, है ना। अब दशमलव जब यहाँ पर लगाएंगे तो आपका गुणा करने के बाद देखो ये वाला जीरो हमने छोड़ दिया था तो जीरो आप यहाँ पर लगा दीजिएगा और तो दशमलव एक अंक इधर बढ़ जाएगा, है ना। तो कुल मिला के जो गुणा करने के बाद आपका आएगा तो बी दो हज़ार पच्चीस आएगा। कितना आएगा, दो हज़ार पच्चीस। तो आपको लिख देना है दो हज़ार पच्चीस दशमलव जीरो लिख देना, ताकि जानकारी हो जाए कि दशमलव एक अंक पर लगा है, है ना। तो ये आपका आंसर हो जाएगा दो हज़ार पच्चीस। सभी लोग कमेंट करिएगा कि वीडियो कैसा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर भी करिए, लाइक करिए और वीडियो पर चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।